87 के इलेक्शन पे हमारी बात थमी थी, उसके बाद मुफ्ती साहब का क्या फैसला रहा?
जी जी। नहीं, मुफ्ती साहब खुश नहीं थे, क्योंकि उनको मालूम था कि पहले तो वो कांग्रेस के, के और एनसी के अलायंस से इसलिए भी खुश नहीं थे, उनको लगता था कि जो अपोजिशन की जगह खाली हो जाएगी उसको शायद कोई एक्सट्रीम फोर्सेस जो है फिल करेंगी, कोई भी फोर्स आ सकती है ना, कोई भी पार्टी आ सकती है। और उसके बाद जब मफ आई तो कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस को लगा कि एक और रीजनल फोर्स उभर रहा है, एक और अपोजिशन में पार्टी आ रही है।
हम्म।
अब हमने कांग्रेस को तो अपने साथ मिला लिया, अब मफ आ गया।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने राजीव गांधी और यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बताया कि अगर ये असेंबली में आ गए पता नहीं क्या हो जाएगा। जबकि
ये अब्दुल्लाज ने कहा,
मतलब कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा, I don't want to go into that, किसने कहा क्या कहा।
महबूबा जी, मैं interview का मकसद ये है कि दर्शकों को जो जम्मू कश्मीर में भी बैठे हैं, पूरे देश में हैं, दुनिया में हैं, उनको साफ साफ पता चले।
देखिए जो नहीं बेसिक नहीं देखिए बेसिकली बेसिकली मैं वहाँ नहीं थी।
Lallantop बहुत खुल के बात करता है। हम्म।
मेरा अंदाज़ा है, जो मैंने सुना है कि फारूक साहब ने राजीव गांधी जी से कहा कि ये जो मफ है ये एक्सट्रीम फोर्स है, ये असेंबली में नहीं आने चाहिए, असेंबली में आ गए तो पता नहीं क्या करेंगे। हालांकि असेंबली में तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, असेंबली में आप आईन की कसम खा के आते हैं, Jammu Kashmir के आईन की और मुल्क के आईन की।
हम्म।
और मुफ्ती साहब ने कहा गीलानी साहब भी असेंबली में थे, कई साल थे, तो उन्होंने तो कोई ऐसी हरकत नहीं कर सके वो जो, जो हम जिसको हम एंटी नेशनल कहें।
हम्म। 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 हम्म।
इस पे इख्तिलाफ हो गया।
हम्म।
उसके बाद
आपने कहा कि विधानसभा में कुछ भी नहीं कह सकते। मेरे सामने सुप्रीम कोर्ट में 370 पे सुनवाई चल रही है, मोहम्मद अकबर लोन का माफ़ीनामा है, क्योंकि वो उसी असेंबली में Pakistan Zindabad के नारे लगा रहे थे।
हम्म हम्म हम्म
तो शपथ के बाद भी असेंबली में बहुत कुछ कहा जा सकता है।
नहीं, कहने को तो, पर उससे क्या होता है?
हम्म।
वो तो मोहम्मद जो अकबर लोन तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं, वो तो मफ से नहीं थे।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब तो ये है ना कि it depends upon your ideology. और Pakistan Zindabad कहने से क्या होता है? क्या उससे Pakistan Zindabad हो जाता है?
अगर नहीं होता है तो फिर कहने की ज़रूरत क्यों पड़ी? एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है। जब Jammu Kashmir जैसे राज्य में ये कहा जाता है Pakistan Zindabad, या अर्ली एटीज़ में वहाँ पर क्रिकेट टीम का मैच होता है और तब नारे लगते हैं, तो आप you are making a political statement.
हम्म
अगर आप किसी को ऐसे जबरई करके कुछ कुछ भी कहने के लिए बोल रहे हो या उकसाने के लिए बोल रहे हो, तो दोनों में ही बदनीयती झलकती है ना,
हम्म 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 नहीं, बदनीयती तो अगर आप कहने की तरफ जाए तो दिन में कितनी बार हमें मुसलमानों को कहा जाता है पाकिस्तान जाओ,
और वो गलत है।
मैं कहती उसका क्या मतलब हुआ? पर उसको तो जेल, मैं कहती उसको तो जेल में नहीं डालते हैं ना।
पर वो गलत है ना।
अब ये तो एक कल्चर बन गया ना, आप क्या करोगे इसमें?
नहीं, पर जो भी समाज को लीड कर रहे हैं वो वो तो इसको कॉल आउट करेंगे ना।
अगर नहीं आपने कहा आ, नहीं नहीं नहीं, मैंने कहा ना, आपने कहा माफ, माफ ने तो ऐसा कुछ नहीं किया था, उस वक्त पाकिस्तान की बात नहीं कर रहे थे, वो तो हिंदुस्तान के आइन की बात कर रहे थे।
जी। हम्म हम्म हम्म
अगर अकबर लोन साहब ने Pakistan Zindabad करने की बात कही, वो तो उनसे पूछा जा सकता है ना, आपने ऐसा क्यों कहा?
हम्म
आपने अगर असेंबली में आपने हिंदुस्तान की आइन की कसम खाई है, Jammu Kashmir की आइन की कसम खाई है, तो फिर आपने ऐसा क्यों कहा?
जी। हम्म।
बिल्कुल।
तो अंदाज़ा लगाना अगर मफ आएगी फिर पता नहीं क्या करेंगे, जिसकी वजह से आज आपने देखा कि हज़ारों की तादाद में Jammu Kashmir के लोग, हमारे मुल्क के जवान शहीद हुए हैं। वजह क्या हुई? यासिन मलिक आज जो जेल में है वो यूसुफ शाह का चीफ एजेंट था, जो सईद सलाउद्दीन वो कैंडिडेट थे, ऐसे कई कैंडिडेट थे जो बाद में पाकिस्तान चल के ट्रेनिंग लगे, बंदूक लेके आ गए। तो खून तो हमारा ही बहाना।
हम्म।
अभी आपने देखा कुकरनाग में क्या हुआ।
हम्म।